आप लोग मेरे साथ साथ में step by step, अराम अराम से कुछ ऐसा experience करोगे जिसको सहत समाधी कहते हैं, उसी को निर्विकल्प समाधी भी कहते हैं, इस word को अच्छे से समझे लो, समाधी, धी मतलब बुद्धी, सम मतलब जहां पर बुद्धी के करने के लिए कुछ भी नहीं रह गय है, ध्यान से अगर observe करोगे अपनी brain को, तो आपकी बुद्धी हमेशा activated होती है, और हर moment में कुछ न कुछ जज करने की कोशिश कर रही होती है, कोई न कोई decision लेने की कोशिश कर रही होती है, कुछ न कुछ बोलने की कोशिश कर रही होती है, कुछ न कुछ सोचने की कर रही होती है तो एक ऐसा पॉइंट आता है at the level of understanding जब बुद्धी के करने के लिए कुछ भी नहीं रह जाता है कोई effort नहीं रह जाता है उस choiceless state को बोलते हैं निर्विकल्प समाधी सबसे पहले एक चीज समझनी ज़रूरी है कि जब हम inquire करते हैं who am i तो कुछ चीजे हैं जिसके बिना भी आप exist कर सकते हो और कुछ चीजे हैं जिसके बिना आप exist नहीं कर सकते हैं for example यह जो हमने कपड़े पहने हुए है इसको हम बदल सकते हैं तो इसका मतलब हम इसके बिना भी exist कर सकते हैं इसका मतलब क्या हुआ कि we are not the clothes that we are wearing यह specs को हम बदल सकते हैं इसके बिना भी exist कर सकते हैं तो we are not this objects जो भी आपके पास में objects हैं आपका घर है गाड़ी है पैसा है bank balance है job है business है उसके बिना भी आप exist कर सकते हो हाँ वो existence इतनी comfortable नहीं होगी but exist कर सकते हो तो वो आप नहीं हो अब इसका मतलब यह नहीं है जो लोग समझते हैं कि इस सब में कुछ नहीं पड़ा है तो सब छोड़ दो जब past में ऐसी बाते कुछ लोगों ने करी रिश्यमुनियों ने तो बहुत सारे लोगों ने इसका मतलब क्या निकाला कि संसार में कुछ नहीं पड़ा है सब मोम आया है रिलेशिंशिप में कुछ नहीं पड़ा है सब बेकार है तो सब छोड़ दो लेकिन जो छोड़ने वाला है उसको नहीं छोड़ा जानी कि उनका मैं है और वो चीज़े जो यूसफुल थी यूसफुल है और यूसफुल रहेगी उस सब को छोड़ दिया तो आप क्या करें इस दुनिया में एक्जिस्स कैसे करें आपके पास में पैसा है जो आता है या तो जॉब करके या बिजनस करके किसी भी तरीके से या पीछे से आपके पेरेंट से आपको पैसा मिला है घर मिला है एक particular lifestyle है तो अब उसका क्या करे उसकी दो नजर हो सकती है उसको देखने की जो भी आपके पास में चीजें हैं एक कि आप उसके मालिक हो You are the owner of that दूसरा You are the caretaker of that देखने में ये difference बहुत छोटा लग रहा होगा लेकिन ये बहुत बड़ा difference है Relationship में आपके पास में दो नजर हैं देखने की एक कि जो भी लोग आपके साथ में relationship में है मालो आपके बच्चे हैं तो आप उनको इस तरीके से देख सकते हो कि ये मेरे बच्चे है यानि आपका उनके उपर हक है और आप उनसे जो चाहे वो करवा सकते हो ये हो गया ownership mindset दूसरा क्या हो सकता है care taker mindset जैसे shirt मैंने पहनी है एक तरीका ये है मैं कहूँ इस shirt से enlightenment का कोई connection नहीं है छोड़ो इस shirt का क्या करना है कपड़ों का क्या करना है तो mindset क्या होना चाहिए हमारा बजाए इस shirt के मालिक बनने के इस shirt के care taker बन जाओ ये shoes मुझे help कर रहे है मेरे पेरों को बचा करके रख रहे है जूते चपल whatever it is let me take care of it ये पेर पौदे मुझे help कर रहे है let me take care of it जो मेरे बच्चे है वो मुझे help कर रहे है अपनी ही अलग-अलग dimensions को discover करने में मेरे अंदर जो feelings है emotions है ऐसी जो मुझे पता भी नहीं है वो मेरे सामने आ रही है किस की वज़े से वो बच्चों की वज़े से let me take care of them let me take care of my wife let me take care of my parents let me take care of the money in my bank account let me take care of my job my business let me take care of my body because if I don't take care of my body I'll not be eligible to listen to what I am saying और other people are saying आप सुनी नहीं पाओगे तो अगर ज्यादा indulge होगे इस दुनिया में तो भी नहीं सुन पाओगे या पढ़ पाओगे या समझ पाओगे और अगर आपने बिल्कुली नेगेट कर दिया इस दुनिया को तब भार से तो आप नेगेट कर दोगे लेकिन अंदर 24 घंटे उसकी क्रेविंग आपको तंग करेगी तो सलुशन क्या है? मॉडरेशन ना बहुत ज्यादा ना बहुत कम सब कुछ नाचुरली जितना जरूरी है वहीं तक रखो जबरदस्ती किसी भी चीज के उपर किसी भी इंसान के उपर कबजा मत करो तो तो पिश्यादा गुट केर अव एट बट डोंट एवर थिंग आपको जादी हो गई तो पिश्यादा किसी इंसान से किसी वज़े से डिवर्स हो गया यू बी इन अ मैस इफ यू वर दी हस्बें और वाइफ लेकिन अगर इस सच को आप देख पा रहे हो तो आप बड़ी असानी से वहा से निकल सकते हो उस फेज में से निकल सकते हो उससे निकल करके क्या होगा आप इस एंक्वाइरी को कर सकते हो Who am I Because if all of this is not connected to the self-inquiry यानि कि ये पूरी दुनिया और इस दुनिया में जो भी लोग हैं वो अगर self-inquiry से connect नहीं हो रहे हैं तो आप अग्यान की तरफ भढ़ रहे हो अग्यान मतलब दुख अगर वेदो की और उपनिशत की नजर से देखा जाए तो कितनी भी knowledge आपको मिल जाए इस दुनिया में वो सब अग्यान है अगर वेदो की नजर से देखा जाए तो अविद्या है वो किसी काम की नहीं है As far as the internal world is concerned Yes, knowledge is useful from the standpoint of the external world हमको space को explore करना है तो उसके लिए हमको ऐसे devices create करने है ऐसे rockets create करने है कि हम perfectly अलग-अलग जगाहों पर अलग-अलग planets पर जा सके वहाँ पर जाकर की चीज़े explore कर सके बहुती precision चाहिए है वहाँ पर बहुत perfection चाहिए तो knowledge is useful as far as our survival is concerned and comfort is concerned but don't ever think that is connected to happiness तो अगर हम एक एक करके यहां तक समझ पा रहे हैं कि अब आपकी life में जो भी चल रहा है चाहे आप married हो चाहे नहीं हो चाहे आपके पास में बहुत पैसा है चाहे नहीं है चाहे आप job करते हो चाहे business करते हो आपके पास इतना होना चाहे है कि आपको अपने basic survival की tension नहीं है आपकी life एक reasonably comfortable level पर है तो आप तयार हो यह सुनने के लिए जो मैं अभी आप लोगों के साथ में share करने वाला हूँ अगर आपके पास इतना भी नहीं है कि आपको अपने basic survival की tension है तो मत सुनो यहां से या तो चले जाओ या अगरे वीडियो देख रहे हो तो इस वीडियो को बंद करतो पहले at least इतना तो कर लो इतनी समझ तो आपके अंदर होनी चाहिए कि आप अपना और अपने साथ में जो लोग आप पे depend करते हैं उनका पेट भर सको अगर इतनी भी understanding आपके अंदर नहीं है और spiritual path पे आ रहे हो तो क्या करोगे यह आपके साथ भी गलत होगा और उन लोगे साथ भी गलत होगा जिनको आप सिखाओगे क्योंकि उनको भी कुछ ऐसा ही सिखाओगे कि life में कुछ नहीं पड़ा है सब छोड़ दो आजो तुम भी हमारे साथ में कुछ नहीं छोड़ना है वो सब एक battle ground के जैसा है जो आपको तयार कर रहा है life की सबसे बड़ी battle के लिए अगर आप छोटी छोटी battles नहीं लड़ पा रहे तो बड़ी battle कैसे लड़ोगे यह सब तो बहुत छोटी battles है यानि पैसा कमाना अपनी जो wife है या husband है उसको respect देना उसकी care करना उसको समझना अगर आप इतना ही नहीं समझ पा रहे हो कि पैसा कैसे कमाना है तो यह कैसे समझोगे हुआ यू यह समझने के लिए तो you need to have such a mind जो सीधा देख सके गुबा फिरा करके नहीं जो जैसा है उसको वैसा देख सके जिस mind में manipulation नाम की कोई चीज ना हो जो कभी किसी को deceive ना करता हो ना खुद को ना किसी और को तो यह सचाई का path है सत्य का path है इस पर चलने के लिए you need to be absolutely straightforward जो है जैसा है उसको वैसा ही देख लेना है जो समझ आया है नहीं आया है उसको as it is देख लेना है तो as far as this world is concerned तो आपकी बुद्धी को उस सब का जवाब मिल गया है अगर आपने ध्यान से सुना है तो एक word में कहा जाए तो वो क्या है moderation कुछ भी नहीं छोड़ना है कुछ भी नहीं पकड़ना है पकड़ना मतलब ownership छोड़ना मतलब भागना तो इन दोनों के बीच में यानि ये ownership के और भागने के बीच में एक simple सा रास्ता है जहां पर effort ना के बराबर है वो क्या है कि जो आपका basic nature है मानलो आपका जो basic nature है उसके इसाब से job आपके लिए suitable है business नहीं है तो job करो ना किसने कहा है कि business करना है मतलब जो काम minimum effort के साथ में हो सकता है उसमें unnecessary effort क्यों put करना है इतनी समझदारी आपके अंदर होनी चाहिए बज़े औरों को देख करके अपने आस पास में उनके जैसा बनने के चक्कर में अगर आप फसे हुए हो तो अभी आप eligible नहीं हो next step पे जाने के लिए यानि कि ये सुनने के लिए जो मैं बोल रहा हूँ या जो भी scriptures में लिखा हुआ है क्योंकि अभी आपको ये गलत फहिमी है कि मेरे पास में कम है उसके पास में ज्यादा है अगर मेरे पास में ज्यादा आ गया तो पता नहीं क्या हो जाएगा तो आप इतना तक नहीं देख पारे कि उसकी life में ऐसा कुछ भी नहीं है जो आपकी life से अलग हो fundamentally superficially yes there is a difference आपके पास में छोटी गाड़ी है उसके पास में बड़ी गाड़ी है आपके पास में छोटा घर है उसके पास में बड़ा घर है बट क्या माइंड के अंदर जहां करके देखोगे तो जो आपके thoughts है feelings है emotions है उसमें और उसके जो thoughts है feelings है emotions है उसमें कोई फर्क है it is not similar it is same you need to have such an intelligence कि आप इस सच को देख सको नहीं तो आपके अंदर ये गलत फहमी बनी रहेगी कि मेरे जो आइडल है वो कोई भी हो सकता है या कोई भी हो सकती है कि उसके पास में कुछ ऐसा है जो मेरे पास में नहीं है और आप हमेशा मरते दम तक इस race में भागते रहोगे कोई इंसान है चीजों के पीछे भाग रहा है कोई इंसान है लोगों के पीछे भाग रहा है कोई इंसान है जो चीजों के पीछे भागा लेकिन उसको चीजे नहीं मिली लोगों के पीछे भागा लेकिन लोग नहीं मिले चाहिए कमी उसमें थी या सामने वाले में थी तो उसने क्या सोचा? यहाँ पे कुछ नहीं पड़ा है अब वो कहां भाग रहा है? So called spiritual world इस दुनिया में मुझे respect नहीं मिली शायद इहां मिल जाए तो ये एक नई रेश शुरू हो जाती है सुख चाहिए था खुशियां चाहिए थी इस दुनिया में नहीं मिली अब कहां मिलेगी spiritual world में मिलेगी कैसे मिलेगी meditation करके मिलेगी कैसे मिलेगी ये करके मिलेगी ये बन के मिलेगी कैसा बनना है उनके जैसा कौन वो जो यहां पर बैठे है उन में कुछ खास है और मुझे में नहीं है अगर कोई ऐसा कह रहा है तो वो आपको बेवकूब बना रहा है जो भी यहां पर बैठा है और जो वहाँ पर बैठे है उन में कोई फर्क नहीं है As far as body is concerned As far as mind is concerned Mind मतलब क्या? Feelings, emotions Body मतलब क्या? जो हमारे 5 senses हैं जिस तरीके से वो operate करते हैं No difference अपने हाथ पे कुछ गरम लगाओ उनके हाथ पे लगाओ Same reaction आएगा जिन चीज़ों को आपने पकड़ा हुआ है जो आपके beliefs हैं उसको question करो या उनके beliefs हैं उसको question करो दोनों तरफ aggression नजर आएगा कभी करके देख लेना तो क्या फर्क है? Body के level पे, mind के level पे कोई फर्क नहीं है हो सकता है कि understanding के level पे कुछ फर्क है लेकिन मैं अब एक बात कहूँगा अगर इस बात को ध्यान से सुना, ध्यान से समझा तो आप लोगों के जितने भी misconceptions हैं अपने idols से related ये जो भी spirituality से related आपके mind में concepts बने होए हैं for example enlightenment का नाम सुन करके आपके mind में गौतम बुद्ध की में जाती है एक minute के अंदर-अंदर अगर میरी इस बात को ध्यान से सुन लिया तो मैंने भी क्या कहा, बोड़ी के level पे कोई फर्क नहीं है mind के level पे कोई फर्क नहीं है, समझ के level पर फर्क है बट समझ के level पे जो फर्क होता है उसकी वजह से जरूरी नहीं है कि mind के level पे और body के level पे भी फर्क आए भ्यान से सुनना एक doctor है जो cancer को cure करता है उसको पता है smoking की वज़े से cancer होता है वो ऐसे patients को सुबह से रात तक treat कर रहा है उसको theoretically सब कुछ पता है उसकी आँखों के सामने है कि इसकी वज़े से कितना दर्द होता है लेकिन वो खुद cigarette पीता है एक बच्चा जो 15-16 साल का है वो cigarette पी रहा है समझ आता है क्योंकि उसको पता ही नहीं है कि इसकी वज़े से क्या होने वाला है अगले 10 साल बाद 20 साल बाद बट उस doctor को theoretically भी सब कुछ पता है जो उसने 15 साल में सीखा practically भी सब कुछ उसके सामने है उसको ये भी पता है कि इस बिमारी से ज़्यादा painful इस बिमारी का इलाज है उसको ये भी पता है कि ये करने से ये बिमारी होने की possibility क्या है फिर भी वो एक chain smoker है तो जैसा हम समझते हैं कि अगर कोई इंसान enlightened है तो वो body के level पे, mind के level पे आप से अलग है तो ये आपकी गलत फैमी है वो इंसान इस concept को बेच रहा है आप लोगों को क्योंकि जब तक वो ये बेचेगा नहीं और आप ये खरीदोगे नहीं तब तक वो नहीं हो पाएगा जो वो इंसान चाहता है क्या ऐसा हो सकता है कि body के level पे आप में और किसी भी ऐसे इंसान में जो कह रहा है कि आप में और उनमें कोई फर्क है क्या वो फर्क actual में हो सकता है या ये सिर्फ एक image है जिसको create किया जा रहा है आप लोगों के mind में और आपको dilute किया जा रहा है तो थोड़ा सा समल करके ये जो रास्ता है यहाँ पर 99.99% लोग ऐसे मिलेंगे आपको जिनको आप से मतलब नहीं है जिनका खुद का कोई न कोई agenda है खुद की कोई न कोई चाह है जिसको वो पूरा करने में लगे हुए है तो अगर आप यहाँ तक मेरे साथ साथ में चल पा रहे हो यानि कि हमें common ground पे आ गए है कि आपको मेरे जैसा नहीं बनना है मेरे को आपके जैसा नहीं बनना है आपको किसी के जैसा नहीं बनना है आपको कुछ नहीं करना है कुछ नहीं पकड़ना है कुछ नहीं छोड़ना है तब करने के लिए क्या रह गया है कौन आपको बताएगा कि आपके काम को आपको ढंग से कैसे करना है कोई और बता सकता है यानि जो भी आपकी job है वहाँ पर रहना है या उसको छोड़ना है या वहाँ पर रह करके काइसे grow करना है यह कौन बताएगा आपको आपकी जो wife है या जो आपका husband है उसके साथ में कैसे relationship को अच्छा करना है कैसे नहीं करना है वो कौन बताएगा आपको क्योंकि जो पताएगा उसको तो कुछ पता ही नहीं उस इंसान के बारे में वो कैसे बता सकता है हर relationship की अपनी अलग dynamics होती है तो आपको किसी की ज़रुवत है यह नहीं यह करने के लिए जो मैंने भी कहा यानि एक simple सी life जीनी है अब वो simple life का मतलब हर एक के लिए अलग-अलग हो सकता है अगर आप comfortably एक flight में business class को afford कर सकते हो तो कोई दिक्कत नहीं है करो बट अगर afford नहीं कर सकते हो तो train में जा सकते हो तो इस तरीके से करो that you are the care taker of the money that you have got उसको अच्छे से manage करता है उसको multiply करता है इस सब के लिए intelligence से ही है उस intelligence को acquire करो तो यहाँ पर हमने क्या किया अभी जो आपकी life की बहुत बड़ी complication थी उसको हमने release कर दिया मतलब मैं क्या कह रहा हूँ आप जो हो, जैसे हो, perfect हो कुछ करने की जरूरत नहीं है यहाँ अगर आप पानी में तहर रहे हो एक मचली की तरह है तो उपर देख करके पंची को यह नहीं बोलना है कि मुझे उड़ना है यही आपकी problems की सारी की सारी जड़ा है I hope यहाँ तक हम साथ साथ में चल पा रहे हैं अभी एक step और आगे भड़ सकते हैं सबसे basic level से शुरू करते हैं जो हमारे कपड़े हैं वो हम नहीं हैं क्यों क्योंकि इसको हम बदल सकते हैं इसके मिना भी हम exist कर सकते हैं कपड़ों के रहने से या मिटने से कोई फर्क नहीं पड़ता है ध्यान से सुनना ध्यान से समझना अब एक एक करके step by step हम आगे भड़ेंगे और अगर आप मेरे साथ में रहे तो अभी थोड़ी जेर में यू इसको बोलते हैं सहथ समाधी या निर्विकल्प समाधी जिसके लिए कुछ करना नहीं पड़ता है कोई effort नहीं है कुछ choice नहीं है Choiceless meditation तो हमने शुरू कहां से किया कपड़ों से फिर हम एक step और आगे भड़ें आप आपका bank balance नहीं हो क्योंकि उसके कम होने से या उसके ज़्यादा होने से आपको फर्क नहीं पड़ता है उसके बहुत भड़ जाने से भी आपको फर्क नहीं पड़ता है ऐसा नहीं होता है ना कि bank balance बढ़ जाता है तो आप बढ़ जाते हो हाँ आपकी ego बढ़ जाती है पट आप तो नहीं बढ़ जाते हो ना आप तो वैसे के वैसे रहते हो तो you are not your bank balance and whatever the objects are which is connected to your bank balance that is money वो क्या है गाड़ी घर you are not your house you are not your car but at the same time you are a caretaker very important to understand you are not your relationships you are not a husband or wife क्योंकि husband पैदा होता है कब? जब शादी होती है wife कब पैदा होती है? जब शादी होती है तो husband और wife में actual में कोई बड़ा चोटा नहीं होता है दोनों की age हमेशा सेम होती है दोनों एक साथ में एक ही दिन एक ही time पे पैदा होते हैं आदमी और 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 अरत अलग अलग दिन पैदा होते हैं बट जो husband और wife है वो एक साथ एक ही time पे एक ही जगे पर एक साथ में पैदा होते हैं तो दोनों age में बराबर हैं तो अगर कभी कोई आ करके आपको यह बोलता है कि मैं तिरसे age में बड़ा हूँ तो उसको यह वीडियो दिखाना वो गलत कह रहा है या गलत कह रही है husband और wife की age हमेशा सेम होती है पांच साल हो गए शादी को दोनों पांच साल के बच्चे हैं तब ही आप देखो कि जो सबसे जादा जो लड़ाया होती है शादी में वो टीनेज के टाइम पे होती है फिर एक स्टेज ऐसी आजाती है जब वो दोनों में चौर हो जाते है फिर फरकी नहीं पड़ता है कुछ भी बोलते रहो तो जब मैं कह रहा हूँ कि आप husband नहीं हो wife नहीं हो क्यों कह रहा हूँ क्योंकि अगर आपका divorce हो जाता है तो वो husband कहां चला जाता है wife कहां चली जाती है और मालो divorce के बाद में कहीं और किसी और से शादी हो जाती है तो now your husband number two या wife number two ये बाते सुनने में छोटी लग रही है बट अभी हम जैसे से आगे भढ़ेंगे आपको इसकी significance समझ आएगी क्योंकि अगर ये नहीं समझ आ पा रहा है ये बहुत basic level की बाते है तो आगे जो मैं बोलने वाला हूँ वो नहीं समझ आएगा ये clear है you are not a husband or a wife or any of the roles that you are playing that is an employee अगर आप बोलते हो मैं एक employee हूँ मैं अगला question आपसे ये पुछूँगा employee of what? you are working in which company? आप कहोगे इस company में relational हो गया तो ये relative हो गया बट अगर उस company को आपने बदल दिया या अपना कुछ खुद चुरू कर दिया तो employee कहा गया? वो कहीं था ही नहीं that was just a name given to the role that you were playing जैसे stage के ओपर जो plays होते हैं या movies में हम देखते हैं कि वो लोग अलग-अलग characters को play करते हैं तो एक role है जिसको आप play कर रहे हो तो आप आपके सारे roles से liberate हो गए जितने भी labels आपके ओपर लगे होई हैं उस सबसे liberate हो गए तो जब इस बहार की दुनिया में जो भी roles आप play कर रहे हो in relation to a person or a situation or an object इन सारे roles को आप अपने से अलग करके देख सकते हो और आप कह सकते हो कि ये roles को कभी भी बदला जा सकता है ये बदलते ही रहते हैं इसलिए मैं ये नहीं हूँ तो आप अगले स्टेप पर जाने के लिए त्यार हूँ अब अगला स्टेप आता है ये body इसको inquire करते हैं are you your body? are you your gender? आज साइंस ने दिन तरक्की कर ली है कि gender को बदला जा सकता है male को female बनाया जा सकता है ये बात अगर मैं आज से हजारों साल पहले किसी के साथ में करता तो उसको समझ नहीं आती ये कैसे हो सकता है आज तो हो रहा है तो you are not your gender because it can be changed as simple as that that which you can change that which is in time that is not you अगर कुछ ऐसा है इस दुनिया में जिसके बिना भी आप exist कर सकते हो वो आप नहीं हो और अगर कुछ ऐसा है जिसके बिना आप exist नहीं कर सकते हो वो ही आप हो scriptures उसके बारे में बात करते हैं तो अब यहाँ पर एक बहुत बड़ा contradiction आ जाता है scripture में कुछ और लिखा होता है उसको में interpret करते हैं अपने तरीके से हमारा तरीका क्या है लाइफ को देखने का मैं यह हूँ question करो यह क्या है अभी हमने gender को question किया अब हम question करते हैं पांट senses को you are not your nose you are not your sense of smell उसको बदला जा सकता है operation करो sense of smell गायब operation करो sense of smell को बढ़ाय जा सकता है गम किया जा सकता है उसमें changes किया जा सकते है भार की दुनिया में समझ आ गया है कि जो भी आपके labels है वो भार की चीजों से कैसे connected है husband is connected to wife तो यह क्या हो गया relative हो गया if you say I am rich that is connected to what money कल पैसा नहीं है तो you are poor फिर पैसा आ गया तो rich तो यह सब क्या हो गया relative हो गया अब ध्यान से सुनना ध्यान से समझना अब हम थोड़ा आगे जा रहे हैं हमने सांस ली उसमें खुश्बू आई या बद्बू आई तो एक है smell एक है act of smelling एक है smeller हम एक एक करके आगे भढ़ेंगे पांच जो senses हैं तो हम एक एक senses को inquire करते चलेंगे आगे भढ़ते चलेंगे उसके बाद मन, बुद्धि, चित, अहंकार की तरफ जाएंगे तो यहां तक तो हमने देख लिया कि यह husband मिथ्या है सत्य नहीं है सत्य आदमी है अमीर मिथ्या है आदमी या औरत सत्य है मिथ्या है, मिथ्या मतलब किया जिसको बदला जा सके जिसको चेंज किया जा सके और फिर भी आप exist करते हो वो मिथ्या हो गया जैसे कपड़े तो हमने यहां पर आदमी औरत को भी नेगेट किया, एक स्टेप और आगे भढ़े जो आदमी औरत दोनों में common है वो क्या है sense of smell that is corresponding to धर्ती तो जब हमको कोई अच्छी smell आती है तो हम खुश हो जाते है बुरी smell आती है तो परिशान हो जाते है तो जैसे ही वो smell आती है तो there is a smell which is a sense object there is smelling and there is smeller जैसे there is thought there is thinking there is thinker अब इसको ध्यान से देखो क्या ये जो smeller है इसका अपने आप में कोई separate existence है are you the smeller जैसे हमने husband wife के case में देखा अमीर गरीब के case में देखा gender के case में देखा अब smell के case में देखो are you the smeller अगर smell तो आए but उसको कोई interpret ना करे कि ये अच्छी है बुरी है तो क्या कोई smeller है तो जो subject है और object है उसमें कोई separation नहीं है ये separation कब पैदा होता है जब thought बीच में interfere करता है thought उस smell को identify करता है identify करके उसको categorize किया जाता है उस पे ठपा लगाया जाता है कि ये गुलाब की smell है यानि की अच्छी है ये इसकी smell है यानि की बुरी है so this smeller is nothing but a thought जो memory पे टिका हुआ है memory को हटा दो there is no smeller जैसे एक hospital है जहाँ पर चार newborn babies है वहाँ पर हमने एक smell को push किया जो खुश्बू है और एक तरफ से push किया जो बद्बू है जैसे उस खुश्बू को हमने वहाँ पर छोड़ा उस चार newborn babies है उनका कोई reaction नहीं आया smell है और अगर breath चल रही है तो smelling भी है but there is no smeller there is no thinker वो अभी पैदा ही नहीं हुआ है this is a state of pure consciousness जहाँ पर जो subject है और object है उसमें कोई separation नहीं है plus एक और भी point है यहाँ पर बहुत बड़ा कि जो sense of smell है इसको भी control किया जा सकता है इसको भी change किया जा सकता है उसके बाद भी आप exist करते हो in relation to your other senses तो जिसके बिना भी आप exist कर सकते हो तो वो आप नहीं हो तो you are not your sense of smell क्या इसका मतलब यह है कि हम नाक को काट करके फैक दे कहीं we have to take good care of that but we are not that दोनों में बड़ा फर्क है जैसे आपकी गाड़ी है जो आपको help करती है एक जगे से दूसरी जगे पर जाने के लिए और अब आप कह रहे हो कि यह गाड़ी मैं हूँ अभी हमारी यह हालत है अगर body के example से समझा जाए तो दूसरा है कि नहीं नहीं मैं यह गाड़ी तो नहीं हूँ लेकिन यह गाड़ी मेरी है तीसरा हो सकता है जिसकी मैं बात कर रहा हूँ कि ना मैं यह गाड़ी हूँ ना मेरी यह गाड़ी है लेकिन यह मुझे help कर रही है तो I'll take care of that I'm a caretaker ऐसे ही you're not your sense of smell क्यों? क्योंकि जब sense of smell नहीं भी होता है तब भी आप होते हो ऐसे तो नहीं है न 24 घंटे आपको सुंगते रहना पड़ेगा तब ही आप exist कर पाओगे तो आपकी existence sense of smell पर तो depend नहीं करती तो you're not your sense of smell धर्ती, जल, taste बहुत बार ऐसा होता है कि हमें कोई बिमारी होती है और हमारा sense of taste चला जाता है कुछ दिन के लिए तो क्या आप मर जाते हो या आप exist करते हो उसके बाद भी तो इससे हमें क्या समझाया you're not your sense of taste and there is no separate taster there is taste there is tasting but there is no taster जैसे चार बच्चे हैं और अभी newborn है तो उनकी चारों की breastfeeding चल रही है जो उनकी मदर है वो उनको breastfeed कर रही है तो वहाँ पर milk है taste है tasting है hunger भी satisfy हो रही है लेकिन उन चारों में कोई separation नहीं है यह कहना गलत नहीं होगा कि चारों का experience same है चारों का reaction same है जैसे हमने smell के वक देखा था कि smell चाहे अच्छी हो चाहे बुरी हो चारों का reaction same है तो चारों की consciousness same है तो क्या बच्पन में same होती है जब कोई newborn होता है और बड़े होकर कि अलग-अलग हो जाती है या जब हम बड़े होते हैं तो we acquire a lot of experiences lot of knowledge lot of name given to those experiences जिसको information बोलते हैं और उसकी वज़े से हमें लगने लग जाता है कि मैं इससे अलग हूँ क्यों? क्योंकि मेरा reaction इसके reaction से अलग है for example एक particular flower आप सबको अगर सुंगने के लिए दिया जाएगा तो सबका reaction अलग-अलग होगा कोई बहुत खुश हो जाएगा उसको सुंग करके कोई कहेगा आँ ठीक है कोई हो सकता है कहेगा नहीं मेरे कुश से अलग है तो आप क्या कहोगे? देखो मैं उससे अलग हूँ मेरी अपनी एक separate identity है मेरा अपना एक separate existence है क्या है ये मैं? अगर एक thought नहीं है तो जो memory पे टिका है उस memory को निकाल दो कहां है आपका वो मैं? इस इस रियल इंक्वाइरी जो मैं बोलता हूँ अपने sessions में Who am I? हम एक एक करके negate करते चले जा रहे हैं इसको नेती नेती बोलते हैं ये नहीं, ये नहीं, ये नहीं आगे एक ऐसा point आएगा जहां पर जा करके आप चाहो भी तो उसको negate नहीं कर सकते धर्ती, जल, अगनी यानि की sense of sight there is seen there is seeing and seeer आँखों से जो भी कुछ दिखता है अच्छा या बुरा क्या उससे आँखों को कोई फर्क पड़ता है? ध्यान से सुनना ध्यान से समझना अगर आँखों से आपने कुछ बहुत अच्छा देख लिया कुछ बहुत ही अच्छा नजारा है तो क्या उससे आपकी आँखे अच्छी हो जाती है? कुछ बहुत बुरा देख लिया तो क्या आँखे खराब हो जाती है? तो eyes are just like mirror जिसको कोई फर्क नहीं पड़ता कि उसके उपर किसकी reflection है तो scene क्या है, object, जो illumine किस से हो रहा है, light से light ना हो तो, चाए आँख खुली रखो, चाए बंद रखो कुछ नहीं दिखता है, बट आप कह सकते हो कुछ नहीं दिखता है in relation to, जो अपने past में देखा जब आप कहते हो आँख खोल करके या आँख बंद करके कि मुझे कुछ नहीं दिख रहा है यह वो ही इंसान बोल सकता है, जिसने past में कभी कुछ देखा हो उसको याद करके आप बोल रहे हो कि मुझे अभी कुछ नहीं दिख रहा है अभी यहाँ पर light नहीं है जब आप silence के बार में बात करते हो तो what you are doing is कि आपने sound की memory को याद किया कि अच्छा sound मतलब ऐसा तो ऐसा कुछ नहीं है तो अभी silence है तो scene क्या है यानि कि यह जो में दिखता है वो क्यों दिखता है कोई भी object दिखता है कोई भी form दिखती है वो क्यों दिखती है आँखों की वज़े से क्या सिर्फ आँखों का होना काफी है light भी होनी चाहिए क्या सिर्फ light का होना काफी है कोई object भी होना चाहिए ये Trinity है ये तीन है याँपर ज्यान से देखो triangle बन रहा है light तो हो, आखे तो हो बड़ कोई form ना हो जहांसे कि light reflect कर सके या refract कर सके तो light नहीं दिखती है light होती है लेकिन light दिखती नहीं है आखे खुली होती है लेकिन कुछ दिखता नहीं है तो कुछ भी दिखने के लिए एक form होनी चाहिए जिस form की through या तो light पास हो या जिस पर टकरा करके वो light हम तक आए तब कुछ दिखता है यानि कि हम scene को question नहीं कर सकते बट यह हमें समझ आ रहा है कि scene is relative we can only talk about the scene in relation to as well as eyes आखे जो कि एक ऐसे instrument है जो एक particular wavelength को देख सकती है उस wavelength के बाहर नहीं देख सकती यानि ultraviolet को और infrared को नहीं देख सकती आखे तो यह क्या हो गया relative हो गया but you are not your eyes if I am saying that उसका proof क्या है कि आप वो जो आखे नहीं देख सकती यानि infrared और ultraviolet उसको भी आज की rate में आप scientifically देख सकते हों तो आखो की जो limitation है उसके beyond आप चले गए उसको आप transcend कर गए through an instrument उसको भी आपने capture कर लिया उसको भी अपने experience में लिया आए that means you are not just your eyes you should take care of your eyes but you are not your eyes eyes की power को भढ़ाया भी जा सकता है और कम भी किया जा सकता है यह चश्मा यही तो कर रहा है आगे microscope लगा दो telescope लगा दो या और तरह के instruments लगा दो तो जो limitation है वो आखों की है आपकी नहीं है यह जो आपकी बॉड़ी है इसकी अपनी कुछ limitations है तो अगर आप यह कहते हो कि यह body की limitations है वहां तक तो ठीक है body खुबसूरत है body बचूरत है वहां तक तो ठीक है मैं खुबसूरत हूँ मैं बचूरत हूँ अब आपका सुख और आपका दुख किस से connect हो गया body से जिसको बड़े असानी से बदला जा सकता है अगर बदलना जरूरी लग रहा है तो इसलिए नहीं कि society ने एक particular तरहे की conditioning हम सब की कर दी है कि अच्छी body का मतलब ये जानवरों में तो ऐसा नहीं होता है जानवरों में तो fitness की definition बहुत अलग है मैंने ऐसे कोई जानवर नहीं देखे जिनके apps बने हुए हूँ 8 pack, 6 pack I've never seen such an animal और वो fit होते है कोई बिमारी नहीं है कोई डॉक्टर तक नहीं है उनके पास में तो ये जो आँखों की limitation है उसको हम अपनी limitation समझ बैठते हैं तो आँखों के होने या ना होने से life की जो usefulness है उसमें तो फर्क पड़ेगा आपके way of living में फर्क पड़ेगा लेकिन आपके उपर फर्क नहीं पड़ेगा यानि कि जो आप actual में हो उसके उपर कोई फर्क नहीं पड़ेगा In other words आँखों के मर जाने से आप नहीं मरोगे ये हम अपने आसपास में देख सकते हैं और अगर आँखे खराब हैं वापिस से आँखे आ गई तो ऐसा नहीं है कि अब पैदा हो गई ये कह सकते हैं कि आई साइट आ गई साइट नहीं आई है साइट तो पहले भी थी वो साइट जिसको consciousness बोलते हैं जो कानों के थूँ sound को पसीब कर रही थी कुछ गरम टच होता है तो पता लगता है कुछ थंडा टच होता है तो पता लगता है ये breath है ये हमें feel होती है और body में कई तरह की sensations होती है जिसके बारे में हमको पता लगता है कई तरह की meditation practices हैं जो breath से linked है उसके पीछे एक reason है क्योंकि breath की कोई form नहीं है इसलिए जब आपका ध्यान breath पर जाता है तो there is a strong possibility कि अगर आप sincerely अपना ध्यान breath पर लगाते हैं तो आपके mind में कुछ बोलने के लिए नहीं होगा यानि की thought नहीं होगा लेकिन कब तक के लिए जब तक के लिए आपकी breath में लगता है या बुरा लगता है अगर आप मेंसे किसी ने भी कभी भी meditation करी है कहीं पर या घर पर भी तो आप समझ जाएंगे मैं क्या कह रहा हूँ यानि आप sensations को देखना शुरू करते हो body में या breath को देखना शुरू करते हो जब तक moderation में कुछ हो रहा है तब तक आप बिना बोले देख सकते हो breath आई गई लेकिन जब उसको आप देखते हो तो breath में changes होते है कई कई बार ऐसी भी state आती है जब breath छूटने लग जाती है breath लंबी हो जाती है breath इतनी deep हो जाती है कि ऐसा लगता है कि breath चली नहीं रही है फिर डर लगता है कि कहीं breath बनना हो जाए फिर आप इसे breathe करने लग जाते हो तो thought का interference हो जाता है thought कभी भी पूरी तरीके से subdued नहीं होता है वो background में रहता है और कभी foreground में आता है फिर background में चला जाता है प्लस आपको अपना ध्यान लगाना पड़ रहा है वहाँ पर और इसमें सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है whatever your mind focuses on expands तो जैसे ही आपका ध्यान जाता है आपकी body की sensations की तरफ तो वो sensations आपको दिखने लग जाती है और वो expand होने लग जाती है आपको बाहर दुनिया के जो experiences है उनकी तरफ से ध्यान हट जाता है और जो अंदर body में experiences होते रहते हैं उसकी तरफ ध्यान चला जाता है कुछ sensations अच्छी होती है, pleasurable होती है जैसे meditation में कुछ लोगों को बहुत अच्छे experiences होते हैं कुछ को बुरे experiences होते हैं, कभी कभी pain होता है तो जब pain होता है, तो गुस्सा आता है कुछ अच्छे experiences होते हैं, तो मज़ा आता है सेम जैसे बाहर की दुनिया में होता है तो आप meditation तो कर रहे हो बट अभी आप meditation से कोसो मील दूर हो क्योंकि आप वो ही कर रहे हो जो बाहर की दुनिया में करते हो मुबाइल पे क्या करते हो कभी observe किया है जैसे आज के लिए shots बहुत चलती है Instagram पे reels चलती है तो आप देखते हो 1-2 second के लिए देखा मज़ा नहीं आया हटा दिया देखा 10 second के लिए मज़ा आया पूरा 30 second तक देखा और देखके अंदर chemical release हुआ मतलब कुछ मज़ा आया तो अब आप crave कर रहे हो वापिस से उस तरह की sensation के लिए ताकि वापिस से वो pleasure मिले आपको लगा नहीं यहाँ पे कुछ नहीं है फटाफट से आगे फिर आगे फिर आगे फिर आगे फिर एकदम से देखा अरे यार यह तो बेकार हो गया अब आपके अंदर craving और भढ़ गई और अच्छे experience की जैसे प्यास जितनी ज़्यादा होती है उतना ही पानी में ज़्यादा मज़ा आता है भूग जितनी ज़्यादा होती है खाने में उतना ही ज़्यादा मज़ा आता है खाना अच्छा नहीं होता है तब भी मज़ा आता है तो ये artificial intelligence क्या कर रही है पीछे से mobile phone में अगर आप देखोगे तो आपको pleasure देती है एक level पे उसके बाद में थोड़ा सा आपको pain देती है यानि उसका opposite आपको दिखाती है तो craving और बढ़ जाती है अब आप logically सोचोगे तो आप कहोगे वो ऐसा क्यों कर रहे है non stop pleasure क्यों नहीं दे रहे है अगर आप psychologically समझोगे कि अगर आपके अंदर भूक नहीं होगी तो खाने में मज़ा नहीं आएगा तो addiction नहीं होगा तो इस तरीके से आपको addict बना दिया जाता है कि आपको समझ भी नहीं आता है ऐसे ही लोग meditation के addict हो जाते है यानि उन्होंने क्या किया mobile तो नहीं है आखे भी बंद हो गई है अब वहाँ पर आख बंद करके बैठे हैं तरह तरह के अंदर experiences हो रहे है कभी कोई chemical reaction हो रहा है उसमें मालनों यहाँ पर light दिख गई कभी थुड़ी देर के लिए जो thought है वो एकदम से subside हो गया कभी कभी ऐसा होगा कि thought resolve हो जाएगा तो आपको बहुत अच्छा फील होगा अब वापिस से आप उसके लिए crave करोगे जैसे ही crave करोगे वापिस सफरिंग शुरू हो गई फिर एक दो घंटे बाद फिर कोई experience हो गया फिर कुछ और हो गया 10-20 साल से 30 साल से और लोगों को लग रहा है कि पता नहीं कितने बड़े meditator हो आप एक चुल में क्या किया आपने कुछ experiences इखटे कर लिए जिससे आपकी ego और भढ़ गई एंकार और भढ़ गया मतलब जो आपका अपना एक thought है कि मैं ये हूँ उसके साथ में कुछ जुड़ा हुआ है क्या जुड़ा हुआ है knowledge जुड़ी हुई है और experiences जुड़े हुए है concept of right and wrong जुड़ा हुआ है pleasure or pain जुड़ा हुआ है तो वो जो आपका baggage था जिसको खतम करने के लिए आपने meditation शुरू करी वो baggage और भढ़ गया ego और भढ़ गई क्यों क्योंकि अब आपने division create किया अपने mind में कि मैं spiritual path पे हूँ मैं meditation कर रहा हूँ और मेरे को इतने तरह के experiences हो रहे है इनको तो कुछ पता ही नहीं तो मैं ज्यानी हूँ ये अज्यानी है तो गए थे अपने हैंकार खतम करने और हैंकार बढ़ा करके आगए तो अब हम अपनी inquiry पे वापिस से आते हैं और deeply देखते हैं because this is the subtlest of all experiences तो इसको देखने के लिए आपकी कैसी नजर होनी चाहिए which is extremely subtle तब आप देख पाओगे जो मैं अब बोलने वाला हूँ उसको जब आप अपनी किसी sensation को देखते हो चाहे वो breath हो चाहे body में कोई sensation हो कुछ भी हो तो वहाँ पर तीन चीज़े होती है एक होता है experienced यानि जिसको आप experience कर रहे हो sensation को एक है experiencing एक है experiencer ये बहुत आगे की inquiry है अराम से, ठंडे दिमाग से step by step चला तब आप देख पाओगे सच को इसको तीन categories में divide कर सकते है आपको एक experience हुआ लेकिन उस experience की वज़े से biologically या psychologically कोई reaction नहीं आया तो क्या हुआ यहाँ पर अभी हजारों तरह की sounds है उन सब में से आप मेरी sound सुन रहे हो बाकी sounds का क्या हुआ अगर उन sounds को आपने सुना ही नहीं तो listener कहा है तो वहाँ पर कोई भी separation नहीं होता है जैसा घहरी नीन में होता है या छोटे बच्चों के case में होता है बहुत तरह की आवाजे आती हैं बच्चों की तरफ से कोई reaction नहीं आता है बट एकदम से कोई तेज आवाज हो जाए बच्चे के कान के पास में तो बच्चे का एकदम से reaction आएगा तो अब देखते हैं मैं कब पैदा होता है और कैसे पैदा होता है जैसे मैंने example दिया उस बच्चे का कि उसके पास से कुछ ऐसी sound हो जहां से कोई reaction trigger ना हो biological तो sound का होना या ना होना बराबर लेकिन अगर वो sound ऐसी है जिसकी वज़े से कोई positive या negative outcome जुड़ा हुआ है तो reaction आ जाएगा जैसे बच्चे को भूख है अब उसको अपनी मा की आवास सुनाई दी तो एक positive reaction आएगा उस बच्चे की तरफ से वो बच्चा रो रहा है लेकिन आपको लग रहा है वो परिशान है जबकि वो खुश है क्योंकि उसको पता है रोने से वो हो जाएगा जो वो चाहता है तो that is a positive reaction बच्चे की तरफ से कोई आवाज है जो उसको disturb करती है जिसके साथ में कोई outcome related नहीं है लेकिन biologically एक response आ रहा है कि एकदम से तेज एक आवाज हुई उस आवाज की वज़े से पूरी की पूरी जो हमारी body है वो disturb हुई उसको एक danger feel हुआ जैसे आप अपनी छट पे ले जा करके एक छोटा सा कोई bum फोड़ दो तो आस पास में जो कबूतर होंगे वो सब ओड़ जाएंगे तो यह क्या है biological response वो सोच करके नहीं कर रहे है immediate हो रहा है instantly हो रहा है तो यहाँ पर भी ध्यान से सुना experiencer, experiencing sensing और experienced में कोई gap नहीं है in fact there is no experiencer एक sensation हुई एक sense object का perception हुआ immediate reaction आया वो reaction जो आना चाहिए biological तो जो लोग इसको control करने में लगे हैं उन्हें क्या का होगे वो अपना time खराब कर रहे हैं बहुत सारे लोग यहीं फसे हैं यानि जो biological आपकी body के level पे होता है उससे related कुछ concepts में आप लोग के mind में plant कर दूँ कि यह जो हो रहा है यह नहीं होना चाहिए जो सबकी body में हो रहा है इंसानों में भी हो रहा है जानवरों में भी हो रहा है और मैं कहूँ जब यह आप control कर लोगे तो फिर आत्म ग्यान की बाते होंगी तब enlightenment की बाते होंगी तो क्या यह कभी control हो पाएगा कभी भी नहीं तो क्या कभी कोई enlightenment या कुछ आगे की चीज या कभी कोई उची बात कभी हो पाएगी कभी भी नहीं यानि कुछ भी ऐसा जो आपके basic nature से अलग है ऐसा कोई concept आप लोग के mind में plant कर दिया और आपको बोल दिया कि इसमें कोई कमी है अब आप वहीं उल्जे होए हो और आपके अंदर इतना inferiority complex है कि आप आगे भड़ी नहीं पा रहे हो for example आप non wedge खाते हो तो मैंने आप लोग के mind में आकर गे पहले concept plant कर दिया कि पहले non wedge को छोड़ो wedge खाओ फिर बात करेंगे अब ये non wedge खाने का जो पूरा का पूरा आपका structure है वो कितने सालों में बना है 20-30 साल में, 40 साल में दो दिन में छोड़ दोगे अब मैं ये नहीं कहा रहा non wedge खाना ठीक है या सही है इस example को एक step और भी आगे भढ़ा सकते है cigarette पीना गलत है अब मैं आपको बोल दो cigarette पीना गलत होता है आप पीरे और 20 साल से पहले उसको छोड़ो फिर आगे बात करेंगे कब तक के लिए टक गए हमेश्या के लिए तो ये जो biology है इसको अच्छे से समझ लो अगर नहीं समझोगे तो spiritual बात पे कभी आगे नहीं भढ़ाओगे this biological response is not a problem अगर ये समझ गए हो तो हम अगले step पे जा सकते हैं क्योंकि वहाँ पर कोई experiencer होता ही नहीं है immediate experience होता है immediate reaction आता है जैसे if there is a danger in your life real danger not perceived danger जैसे अगर आप कहीं जंगल में जा रहे हो और एकदम से सामने से share आया तो वहाँ पर immediate reaction होगा वहाँ पर कोई time interval नहीं होगा कोई choice नहीं होगी क्या बैठ करके सोचो कि मैं क्या करूँ और क्या नहीं जो होना होगा immediate होगा based upon your conditioning या तो आप भागोगे या लड़ोगे fight or flight immediate तो यह problem है ही नहीं तो इसको solution क्यों निकालने में लगे होए हो और एक step आगे भड़ो न कोई sense object से आपका contact हुआ आपका मतलब किसका आपकी brain का उसके बारे में आपको पता लगा लेकिन कोई biological response नहीं आया है वहाँ पर वहाँ पर एक psychological response आया है तो यहाँ पर एक experiencer पैदा हो गया है जो या तो उस experience को continue रखना चाहता है क्योंकि उसमें pleasure है या उससे पीछा छुडाना चाहता है क्योंकि उसमें pain है एक है biological एक है psychological जिससे भूख लगती हैं कुछ खाते हैं तो pleasure होता है कुछ गरम लगता है तो pain होता है in other words यहाँ पर एक touch हुआ और आपको उस touch के बारे में पता लगा जिसके base पर अंदर आपने कुछ बोला यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है because it is just for name's sake आप उसको identify कर रहे हो but यह होने के बाद में identify होने के बाद में क्या होता है मुझे यह touch feel हुआ मैंने यह देखा मैंने यह सुना अब यह जो मैंने सुना उसके according मुझे यह करना है यह जो मैं है अगर इसको आप ध्यान से देखते हो तो this particular thinker controller जो situation को control करना चाह रहा है it is not different from the controlled the moment you see this as a fact तो इस impression मिठ जाता है क्योंकि अप करने के लिए कुछ भी नहीं है ध्यान से सुनना ध्यान से समझना अगर biologically कोई problem है आपके लिए तो वहाँ पर इस controller की जरुवत है अगर actual में कोई problem है तो controller की जरुवत है यानि मालनो financial problem है तो तो उसका solution निकालना है तो you need a controller बट जो काम करने लायक थे पूरे दिन में आट नो घंटे में वो आपने कर दिये आपने हर एक चीज की properly care करी अपने सारे काम खत्म कर दिये अब सोने के लिए जा रहे हो अब आपको उस controller की क्या जरुत है so the moment you see कि ये जो thinker है ये जो experiencer है ये जो controller है it is nothing but a thought it is not different from what it is trying to control जो controller control करने की कोशिश कर रहा है अगर उसको हटा दो तो controller कहीं भी नहीं है if you can see that तो you are free from yourself in that very moment आप क्या चाहते हो आप मैं को मुक्त करना चाहते हो मैं कभी भी मुक्त नहीं हो सकता है मैं से मुक्त हो सकते हो in other words the moment you see कि कोई separate thinker है ही नहीं thought तो है sensation तो है sense object तो है but कोई separate thinker की अपनी कोई existence है ही नहीं लेकिन अगर एक questioning आप मेरे साथ साथ में कर सकते हो तो क्या होता है आप ये देख लेते हो कि ये जो धागा है ये जो इन अलग-अलग thoughts को जोड रहा है वो धागा खुद एक thought है it is just for name से एक actual में कहीं नहीं है ध्यान से अपने आपको जा करके देखो शीशे में क्या अभी जो आपकी बॉड़ी है जैसे आप दिख रहे हो बच्चमन में ऐसी दिखते थे तो वो एक अलग बॉड़ी थी scientifically आट-दस साल में बॉड़ी पूरी के पूरी चेंज हो जाती है बॉड़ी के सारे और गन्स चेंज हो जाते है यह एक अलग बॉड़ी है पर दोनों को जोड़ करके हम कह रहे हैं कि मैं यह हूँ which is a myth if you can see that then you are free from yourself आपका जो concept of self है यह dissolve हो गया खतम, कहा है, ढूंडो इसको एक-एक मोती को पिरो करके पूरी माला बनती है, यह मोती क्या है एक experience है, जिसमें बॉड़ी की, उसके बिना exist कर सकते हो यह नहीं कर सकते हो धर्ती, जल, अगनी, वायू यानि कि क्या, वायू मतलब क्या, sensations sense of touch क्या अगर वो sensation आपको नहीं भी पता लगे लेकिन अगर आपकी brain activated है आप सोच पा रहे हो तो क्या आप exist कर रहे हो यह नहीं कर रहे हो you are definitely existing that means you can exist without your sensations if your memory is activated तो you are not your sensations अब एक स्टेप और आगे पढ़ जाते है धर्ती जल अगनी वायू, आकाश यानि कि sense of hearing अब hearing दो तरीके की है एक है जो कान खुल करके हम सुनते है एक जो हम कान बंद करके सुनते है तो जो कान खुल करके सुनते है वो sound हो या ना हो उससे आपके होने या ना होने पे कोई फर्क पड़ता है कान हो या ना हो, उसके होने या ना होने से कोई फर्क पड़ता है तो आप हो क्या तहीं ऐसा तो नहीं है कि इस सब को मिला करके जो बनता है वो ही आप हो यानि कि जो भी आपको experiences हुए और उससे related जो knowledge पड़ी है जो thoughts है, feelings है, emotions है Are you a bundle of that? क्या वो ही हो? क्योंकि अगर उसको हटा तो तो क्या बचेगा? कुछ भी नहीं emptiness, एक void है तो लोग यहीं पर जा करके अटक जाते है बहुत सारे लोग past में जिन्होंने inquiry करी वो बस यहां पर जा करके अटक जाते है और उन्होंने इसको कोई नाम दे दिया कि मैं ये भी नहीं हूं, मैं ये भी नहीं हूं, उनसे कुछ अच्छा फिर तुम क्या हो? वाँ पर जाकर के चुप हो गए अब जो चुप हो उसमें से कुछ लोग ऐसे थे जिन्नोंने कुछ ऐसा देख लिया, जिसके बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता है इसलिए चुप हो गए बहुत सारे इसलिए चुप हो गए क्योंकि उनको कुछ दिखा ही नहीं वो अपने thoughts में उल्जे रहे गए पांचो senses को हमने देख लिया दुनिया को देख लिया, सब कुछ देख लिया end में क्या बचा रहे जाता है जिसके base पर आप कह सकते हो कि मैं हूँ, सीधा उसको question करते हैं और सिर्फ question नहीं करेंगे, experientially अभी देखेंगे अगर आप कानों को भी हटा दो आँखों को भी हटा दो, हटा दो मतलब कि आप ध्यान हटा लो sensations पर से ध्यान हटा लो smell पर से ध्यान हटा लो taste पर से ध्यान हटा लो आँखों पर से ध्यान हटा लो आँखों के थूद जो दिखता है वहाँ से ध्यान हटा लो यानि आखे बंद कर लो जो भी sensations हो रही हैं body में फिर चाहे breath से related, touch पता लग रहा है चाहे कोई गरम लग रहा है, ठंडा लग रहा है कोई subtle sensation है, कोई gross है वहाँ से ध्यान हटा लो जो भी भाहर से आवाज आ रही हैं, वहाँ से ध्यान हटा लो करो मेरे साथ साथ में, आखे बंद करो अब अगर आपने इस सब जगे से ध्यान हटा लिया तब भी आप तो हो ना आपके होने के लिए इस सब के होने या ना होने से कोई फर्क नहीं पड़ता है हाँ, इस सब चीजों की अपने अपनी utility है, usefulness है बट आपके existence पर उसका कोई फर्क नहीं पड़ता है अब इस moment में जब आपने अपना ध्यान सब जगे से हटा लिया तो अब आप देखो आप अपने अंदर ही अंदर अपने आपको क्या बोल रहे हो अगर आप मेरे साथ यहां तक आ चुके हो तो बोलती बंद हो चुकी है आप अभी इस moment में अपने आपको कुछ भी नहीं बोल रहे हो यानि कि कुछ भी नहीं सोच रहे हो you are in a thoughtless state तो अभी आप सब sound of silence को experience कर रहे हो ध्यान से अगर अपनी brain को observe करोगे तो इसको सुनने में भी effort है कोशिश है इस effort को भी छोड़ दो इसको सहत समाधी कहते है अगर अभी आपने ये देख लिया है कि चाहे आप इसको सुनो या ना सुनो ये तो है ही और सिर्व वो नहीं है जिसको आप सुन रहे हो यानी कि experienced experiencing is also spontaneous इस state में कोई difference नहीं है सुनने वाले में और जिसको सुना जा रहा है उसमें इसके बीच में कोई gap नहीं है यानि सुनने वाले के बीच में और जिसको सुना जा रहा है उसके बीच में कोई डिवीजिन नहीं है अब आप वापस से एफर्ट करो इसको सुनने का या ना सुनने का ये जो एफर्ट है ये एहिंकार है या इगो जो आपको लगता है कि मैं ये हूँ बट इस मैं की अपनी कोई existence नहीं है आपके चाहने या ना चाहने से कुछ नहीं होने वाला यहां पर आप चाहो या ना चाहो सुनना चल रहा है आपके चाहने या ना चाहने से sound of silence के हूने या ना हूने पर कोई फर्क नहीं पड़ता है This is pure consciousness जहां पर listening तो है लेकिन listener नहीं है जहां पर subject और object में कोई division नहीं है कोई separation नहीं है ये state आपकी और मेरी या हमारी अलग-अलग नहीं है इस जगे पर कोई मैं और तू नहीं है कोई आत्मा और परमात्मा नहीं है past, present, future उसमें भी कोई फर्क नहीं है किसी भी तरह की कोई space नहीं है इन दोनों के बीच में इस जगे पर आपका जो भी effort है वो किसी काम का नहीं है इसलिए इसको effortless समादी बोलते है यहां पर आपके पास में कोई choice नहीं है ना आपके करने से कुछ फर्क पढ़ने वाला है ना ना करने से यह तो है ही और आप भी हो ही बिना किसी effort के इसको बोलते हैं निर्विकल्ब समादी सहथ समादी